Hello and welcome to Amy Crazy Tadka. मेरा नाम है अमृता। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ में अमेजिंग टिप्स शेयर करने वाली हूँ जो आपकी बहुत ही ज़्यादा काम आने वाली है। मेरे चैनल पे आपको ऐसे इंटरेस्टिंग टिप्स मिलते रहते दोस्तों, वो भी रोज। इसीलिए अभी तक आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया तो Subscribe जल्दी से जल्दी कर लीजिए और बेल आइकन के साथ, ताकि सारी वीडियो की नोटिफिकेशंस मेरी आपको सबसे पहले मिल जाएंगी। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ सर्दी, खांसी और कफ से छुटकारा पाने का एक बहुत ही ज़बरदस्त तरीका आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो यहाँ पर इस नुस्खे को बनाने के लिए सबसे पहला और मेन इंग्रेडिएंट जो मैंने यहाँ पे लिया है वो है दालचीनी। दालचीनी दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता ही है कि खाने का स्वाद बढ़ाती है, साथ ही साथ कई बड़ी-बड़ी बीमारियों से हमें बचाती है। साथ ही साथ जो लोग वजन कम करना चाहते हैं उनके लिए भी दालचीनी बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। इससे बहुत ही तेज़ी से फैट बर्न होता है और हमारा वजन भी बहुत ही तेज़ी से कम होता है। दालचीनी का सेवन करने से हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। छोटी-मोटी बीमारियां तो हमें छू भी नहीं पाती। गर्म पानी के साथ यदि आप इसका सेवन करते हैं तो शरीर का जो एक्स्ट्रा फैट है वो बर्न हो जाएगा। दालचीनी का टेस्ट भी अच्छा रहता है और साथ ही साथ दोस्तों जो डायबिटीज़ पेशेंट है उन्हें भी इसका सेवन जरूर करना चाहिए। सौंदर्य को बढ़ाने के लिए भी दालचीनी का प्रयोग किया जाता है। यदि दालचीनी का पाउडर चेहरे पर लगाया जाए तो पिंपल्स, दाग धब्बे और झाइयों की जो परेशानी है वो भी बिल्कुल सॉल्व हो जाएगी। दोस्तों दालचीनी की जो तासीर होती है थोड़ी सी गर्म होती है, इसीलिए हमें सर्दी, खांसी, जुकाम से ये राहत दिलाती है। दालचीनी हमारे शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद होती है। दालचीनी के सेवन से कोई परेशानी नहीं होती, इसका सेवन हर एज ग्रुप वाला कर सकता है। साथ ही दालचीनी जो है गठिया की परेशानी को दूर करती है और डायबिटीज को भी कम करती है। जिन लोगों को पुराने से पुराने जोड़ों का दर्द है दोस्तों, उन लोगों के लिए भी दालचीनी का सेवन बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। यदि आपको गले में दर्द है, गले में खराश है, खांसी, जुकाम है, तो उस केस में भी यदि आप दालचीनी का सेवन करते हैं तो इन सभी परेशानियों से आपको राहत मिलती है। तो गले में यदि आपको ये सारी प्रॉब्लम है, खांसी है, गले में खराश है, सूजन है, तो दालचीनी का पाउडर यदि आप शहद में मिला करके खाएंगे तो आपको बहुत राहत मिलेगी। आपके गले का दर्द बिल्कुल गायब हो जाएगा। कई बार खांसते खांसते हमारा गला छिल जाता है, हमारा गला बैठ जाता है, हमारे गले में ठीक से आवाज़ नहीं निकलती है। अगर ऐसे में भी अगर आप दालचीनी का सेवन करते हैं तो आपका गला जो है इससे अच्छा हो जाता है। दालचीनी को मैंने पहले कूट लिया है, फिर इसका मैंने पाउडर तैयार कर लिया है। तो आप भी इसी तरीके से ताज़ा ताज़ा दालचीनी को ले और ऐसे ही घर पर इसका पाउडर बनाएं। वैसे तो मार्केट में भी आपको इसका पाउडर रेडीमेड मिल जाता है दोस्तों, लेकिन अगर आप घर पर ही इसका पाउडर बनाएंगे तो बहुत ज़्यादा शुद्ध होता है। यदि बहुत ज़्यादा पुराना पाउडर होता है दालचीनी का तो भी इसकी खुशबू जो है वो कम हो जाती है। इसीलिए जब भी अगर आप घर पर भी इसे पीसे तो आप ज़्यादा क्वांटिटी में इसे ना पीसे, थोड़ी-थोड़ी क्वांटिटी में पीसे ताकि इसकी फ्रेशनेस और इसकी खुशबू दोनों ही बनी रहे। दालचीनी हमारे खाने के स्वाद को बहुत ज़्यादा बढ़ाती है, साथ ही साथ दोस्तों ये हमारे शरीर के लिए, हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। जो लोग दालचीनी का चुटकी भर भी सेवन करते हैं, उन्हें हार्ट की परेशानी नहीं होती। दालचीनी में भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, कोलेस्ट्रॉल लेवल को ये कम करती है, ब्लड शुगर लेवल को भी कम करती है, साथ ही डायबिटीज़ को कम करने का ये काम करती है। साथ ही साथ अल्जाइमर में भी ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। दालचीनी का इस्तेमाल यदि आप शहद के साथ करेंगे तो इससे जो भूलने की जो परेशानी होती है, उम्र के साथ जो भूलने लगता है इंसान, तो उसकी भी परेशानी आपकी ये दूर हो जाती है। दालचीनी के सेवन से आपका मेटाबॉलिज्म बूस्ट होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने थोड़ा ही दालचीनी का पाउडर पीसा है, ग्राइंड कर लिया है और एक कटोरी में मैंने थोड़ा सा दालचीनी का पाउडर ले लिया है, उसमें शहद मिला रही हूँ। इससे आपकी खांसी, सर्दी, ज़ुकाम, जो कफ की परेशानी है, बलगम की परेशानी है, जो गले में दर्द रहता है, तो उस केस में आप एक चौथाई चम्मच दालचीनी का पाउडर ले ले, एक चम्मच शहद ले ले। अगर बच्चे भी इसे खा रहे हैं तो शहद की क्वांटिटी आप आधी चम्मच से बढ़ा सकते हैं, जिससे कि उन्हें टेस्ट अच्छा लगेगा और वो भी इसका सेवन कर पाएंगे। दोनों ही चीज़ों को अच्छी तरीके से आप मिला लें। दालचीनी के पाउडर को ज़्यादा पीस करके आप ना रखें, क्योंकि इसके जो इसेंशियल ऑयल्स हैं वो सूखने लगते हैं और यदि आप पुराना पाउडर इसका इस्तेमाल करते हैं तो वो ज़्यादा इफेक्टिव भी नहीं होता है। ज़रूरत पड़ने पे शहद की क्वांटिटी को आप थोड़ी सी बढ़ा ले, इससे क्या होगा कि दालचीनी जो है थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएगी, जिससे कि इसका सेवन करने में हमें आसानी होगी। तो आप ज़्यादा दालचीनी के पाउडर को बना करके ना रखें और साथ ही आप बाज़ार के दालचीनी के पाउडर का उपयोग तो बिल्कुल भी ना करें। घर पर ही दालचीनी को ग्राइंड कर ले, जिस तरीके से मैंने आपको बताया, पहले कूट कर उसके बाद आपको मिक्सर में इसे ग्राइंड कर लेना है, जिससे कि आप बहुत ही आसानी से इसका पाउडर घर पे बना सकते हैं। दालचीनी जो है दोस्तों, उसमें बहुत ज़्यादा मेडिसिनल प्रॉपर्टी होती है। इसका यदि हम सेवन करते हैं तो इसके हमें बहुत सारे लाभ होते हैं। बहुत सारी बड़ी बड़ी बीमारियों से यह हमें दूर रखता है। कैंसर जैसी खतरनाक बीमारी से यह हमें दूर रखता है। जो लोग वजन कम करना चाहते हैं वे लोग दालचीनी का पाउडर ले लें और गर्म पानी के साथ लें। कम से कम 15 से 20 दिन तक लेकर देखें, आपका बेली फैट कम होगा और आपका वजन तेज़ी से कम होगा। ये इतना ज़्यादा मैजिकल उपाय है दोस्तों, जो कि आपकी सर्दी, खांसी, गले में दर्द, गले में आ, सूजन जो हो जाती है, छाती में जो बलगम जम जाता है, उसे ये बाहर निकाल देता है। अगर छोटे बच्चे ले रहे हैं तो आधी छोटी चम्मच ले, बड़े ले रहे हैं तो एक चम्मच का सेवन कर सकते हैं। साथ ही इसे डबल पावरफुल बनाने के लिए हम इसमें डाल रहे हैं एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। तो आप हल्दी ज़रूर डालें। तो यहाँ पे मैंने एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर ले लिया है, बिल्कुल एक पिंच के जैसे। हल्दी क्या होता है दोस्तों, हल्दी से क्या होता है कि हमारे गले की जो सूजन होती है वो कम होती है, एक नेचुरल पेन किलर का ये काम करती है और साथ ही साथ सर्दी खांसी से भी हमें राहत दिलाती है हल्दी पाउडर। साथ ही यदि आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर ज़रूर डाल सकते हैं। करीब चार से पाँच काली मिर्च मैंने यहाँ पे ले ली है, कूट करके फ्रेश ही कूटूंगी और कूट करके इसका पाउडर मैं इसमें मिला लूँगी। वैसे तो मार्केट में भी आपको इसका पाउडर मिल जाता है, काली मिर्च का पाउडर, मगर यदि हम घर पे ही कूटेंगे तो इसके जो नेचुरल ऑयल्स है वो बने रहेंगे और इसका मैक्सिमम बेनिफिट और फ़ायदा हमें इसका मिलेगा। इसका भी ज़्यादा पाउडर आप बना करके ना रखें, क्योंकि इसकी जो नेचुरल ऑयल है, खुशबू है, वो बिल्कुल निकल जाएगी। तो इस रेमेडी में कम से कम चार से पाँच काली मिर्च को कूट के आप इसका पाउडर इसमें मिला लें। इसका यदि आप सेवन करते हैं तो छोटी मोटी बीमारियाँ तो आपको छू ही नहीं पाएँगी। बस एक बात का आप ध्यान रखिए कि जब भी आप इस रेमेडी को लें, उसके आधे घंटे पहले और आधे घंटे बाद में आपको कुछ भी खाना पीना नहीं है। परंतु यदि बच्चे हैं तो बच्चे तो मानेंगे नहीं, तो ऐसे केस में आप अगर उन्हें प्यास लगती है, पानी देना चाहते हैं, तो आप हल्का गुनगुना यानी कि हल्का गर्म पानी ही उन्हें दें। अगर आपके गले में बहुत ज़्यादा दर्द है, बहुत ज़्यादा सूजन है, तो ऐसे केस में आप यहाँ पे एक चुटकी सेंधा नमक भी डाल सकते हैं। सेंधा नमक गले के सूजन को कम करता है, गले के दर्द से हमें राहत दिलाता है। इस रेमेडी से पुरानी से पुरानी खांसी भी आपकी ठीक हो जाएगी। दोस्तों, आपने तरह तरह के दवाइयाँ ट्राई की होगी खांसी के लिए, सिरप वगैरह ट्राई किए होंगे, परंतु एक बार इस रेमेडी को आप ज़रूर इस्तेमाल करके देखें, आपको इसका ज़बरदस्त रिजल्ट मिलेगा। तो मेरा भी ये आजमाया हुआ नुस्खा है दोस्तों। इस रेमेडी का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है दोस्तों, बहुत ही पावरफुल रेमेडी है। खास करके ठंड के मौसम में तो सर्दी, खांसी, जुकाम की जो परेशानी है वो तो आ ही जाती है। उस केस में आप इस रेमेडी का ज़रूर सेवन करें। इस रेमेडी के इस्तेमाल से आपको वात रोग में भी आराम मिलेगा। तो यहाँ पे ग्लास में मैंने एक गर्म पानी ले लिया है। तो यदि आप इसके बाद पीना चाहते हैं गर्म पानी, बहुत प्यास लग रही होगी आपको, तो आप गर्म पानी का सेवन यहाँ पे कर सकते हैं। आप यदि चाहें तो इस रेमेडी को दिन में दो बार भी ले सकते हैं। आप चाहें तो इसे सुबह में ले सकते हैं, दोपहर में ले सकते हैं और रात को सोने से पहले आप इसका सेवन करें। इससे आपको बहुत ही जल्दी रिजल्ट्स मिलेंगे। ठंड के मौसम में आपको रात भर ये जो रेमेडी है गर्माहट देगी आपके शरीर में। सर्दी, खांसी, कफ बिल्कुल छू मंतर हो जाएँगे, इतना ज़्यादा ये नुस्खा कारगर है। तो दोस्तों, आपको वीडियो कैसी लगी थी? वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लग रही होगी, इन्फॉर्मेटिव लग रही होगी, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, उनकी भी बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है इस वीडियो से। साथ ही मुझे कमेंट करके बताना बिल्कुल ना भूलें कि आपको मेरी रेमेडी कैसी लगी। Thank you so much for watching this video friends. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।